Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. दोस्तों, आज की वीडियो में TCS March NQT के जो इंटरव्यू शेड्यूल होने वाले हैं या इंटरव्यू शेड्यूल हो गए हैं, 17 मार्च से स्टार्ट होने वाले हैं, तो उनकी हायरिंग क्वेरी से रिलेटेड हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। यहाँ पे मैंने कुछ पॉइंट्स को कंसीडर करा है कि आपको अगर बैज्ड शो हो रहा है तो अभी तक आपको कोई नहीं मेल आया तो आप क्या करें। एप्लीकेशन रिसीव्ड हो गई है पर कोई भी एप्लीकेशन रिसीव्ड लिखा हुआ आ रहा है आपकी नेक्स्ट स्टेप के पोर्टल पे, पर कोई भी फर्दर अपडेट नहीं है। march nqt का स्कोर कार्ड जो है वो शो नहीं हो रहा है, किस बेसिस पे वो कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट कर रहे हैं, क्या हमें ज़रूरत है कि हम अब इस इंटरव्यू को की प्रोसेस को मींस अगर हमें कोई मेल नहीं आया तो हम इसे छोड़ के मई nqt की तरफ बढ़ सकते हैं। सिक्स्थ पॉइंट है इंटरव्यू का टाइमिंग और स्लॉट डिटेल्स। तो पूरा आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, बिना देरी करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने के पहले बताना चाहता हूं कि कल हमने एक वीडियो पोस्ट की थी, 14 मार्च को की थी, उस पर आप सभी का काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स था। यहाँ पे TCS March NQT 2021 update से रिलेटेड मैंने तीन पॉइंट यहाँ पे आप सभी के साथ डिस्कस करे थे, इंटरव्यू अपडेट, हॉल टिकट और स्टेटस। तो यहाँ पे आपने काफ़ी सारे कमेंट्स पूछे थे, 223 कमेंट्स है टोटल। यहाँ पे काफ़ी सारे कमेंट्स का मैंने आपको रिप्लाई भी दिया था कि किस टाइप से जो है आप अपना स्कोर कार्ड चेक कर सकते हैं। पर आज के इस वीडियो में अब हम पहला पॉइंट देखते हैं कि बैज्ड शो कर रहा है पर कोई भी मेल नहीं है। देखिए दोस्तों, बैज्ड का मतलब मैं आपको कब से समझाते आ रहा हूं, मतलब ऑलमोस्ट 5 से 6 वीडियोस हो गई है जिसमें मैं सिर्फ एक ही बात बोलता हूं बैज्ड से रिलेटेड, कि बैज्ड का मतलब ये होता है कि आपका इंटरव्यू प्रोसेस के लिए जो रजिस्ट्रेशन है वो रजिस्टर हो गया है, कंप्लीट हो चुका है, मतलब जो प्रोसेस होती है और वो हो गया है, और आप अपनी जो एप्लीकेशन है उसको अब एडिट नहीं कर सकते और फर्दर उसमें कुछ चेंजेस नहीं कर सकते, क्योंकि वो जो रजिस्ट्रेशन है एक प्रोसेस में चला गया है। तो बैज्ड का एक्चुअली में मतलब ये रहता है अभी तक मेल नहीं आया है तो वेट कीजिए, जरूरी नहीं है कि कल से इंटरव्यू स्टार्ट हो रहे हैं तो सिर्फ कल ही खत्म हो जाएंगे, आपको वेट करना है। बैज्ड शो हो रहा है तो बहुत अच्छी बात है। सेकेंड चीज, सेकेंड पॉइंट ये है कि application received, no further update. Next step की पोर्टल पे गए हम, हमारी प्रोफाइल चेक कर रहे हैं, वहां पे सिर्फ ऐसा लिखा है कि एप्लीकेशन रिसीव्ड। उसके बाद ना बैज्ड शो हो रहा है, ना हॉल टिकट आया है, ना interview mail आया है। अब मैं आपको यहाँ पे एक बात बताता हूँ। सबसे पहले आपको अपना स्कोर चेक करने के लिए nqt की वेबसाइट पे जाना है। वहां पे जैसे ही आप अपना स्कोर कार्ड देखेंगे तो आपको स्कोर कार्ड दिख जाएगा। स्कोर कार्ड के बेसिस पे TCS NQT की वेबसाइट पे एक पॉइंट है फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में कि जो कट ऑफ है TCS NQT का वो एक्चुअली में क्या है। तो जो कट ऑफ है वो किसी भी पास या फेल क्राइटेरिया के बेसिस पे डिसाइड नहीं किया जाता है, वो जो स्कोर रहता है उसके बेसिस पे शॉर्टलिस्ट किए जाते हैं। तो अभी तक या हमें नहीं पता है कि टीसीएस किस बेसिस पे जो है कैंडिडेट को बैज्ड करती है या फिर पर्टिकुलर स्कोर को लेके फर्दर updates देती है। क्योंकि देखिए यहाँ पे मैं आपको एक पॉइंट समझाने की कोशिश कर रहा हूँ।
अक्टूबर nqt हुई थी, अक्टूबर nqt में क्या हुआ था, सिर्फ 2021 की हायरिंग हुई थी। जिन जिन candidates के 2019 एंड 2020 बैच के जिन जिन candidates के अच्छे स्कोर थे उनको थोड़े टाइम बाद मेल आने लग गए इंटरव्यू के, इंटरव्यू स्टार्ट हो गए और प्लेस्ड हो गए सभी। तो आप एक बात देखिए, टीसीएस टीम की तरफ से इंटरव्यू भी करवाए जा रहे हैं, हायरिंग भी करवाई जा रही है। तो आपको यहाँ पे अगर आपका स्कोर अच्छा है, आपका स्कोर मीडियम भी है तो भी आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं हम सेटिस्फाई नहीं है हमारे स्कोर से, कि नहीं हमें और अच्छा परफॉर्म करना चाहिए था, तो मैं आपको एक सजेशन दूंगा, आप मई nqt दे सकते हैं। पर यहाँ पे कुछ candidates का ऐसा कहना है, कहीं से हमने ये बातें सुनी है कि अगर आपने march nqt दे दी है तो आप मई नहीं दे पाएंगे क्योंकि आप एलिजिबल नहीं हो पाएंगे, अभी आपने दिए फिर आप वापस कैसे दे सकते हैं। तो दोस्तों इससे रिलेटेड अभी कोई भी अपडेट नहीं है, पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूं कि ये जो चीज़ें रहती है ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड रहती है, क्योंकि हमें एक एक स्टेप को ध्यान रख के चलना पड़ता है कि हमने अगर पिछली nqt दी है तो हम नेक्स्ट nqt में एलिजिबल हैं या नहीं। वैसे तो मैं आपको बता दूं मई nqt में उन्होंने ऐसा कुछ नहीं बता रखा है कि आपने पहले अप्लाई करा है तो आप नहीं अप्लाई कर सकते, पर अगर आप अप्लाई कर पाएंगे तो इसकी डिटेल्स मैं आपको फर्दर वीडियोस में दे, दे दूंगा और एक दो दिन में मैं थोड़ा स्टडी करके आपको comment section में बता दूंगा। अब दोस्तों थर्ड पॉइंट आता है कि march nqt का स्कोर कार्ड शो नहीं हो रहा। बेसिक सी स्टेप है, nqt की वेबसाइट पे जाना है, जहां पे आपको व्यू डिटेल्स का ऑप्शन आता है, एक रजिस्टर नाउ का ऑप्शन आता है, एक व्यू डिटेल्स का। व्यू डिटेल्स पे क्लिक करना है, व्यू डिटेल्स पे क्लिक करेंगे दो ऑप्शन शो होंगे, एक पूरी प्रोफाइल आ जाएगी और एक स्कोर कार्ड का आएगा। स्कोर कार्ड में जाके देखिए कि वहां पे स्कोर कार्ड जनरेट हुआ है कि नहीं। अगर आपने फेब्रवरी दी है, मार्च नहीं दी है, तो आप स्कोर कार्ड आराम से जाके देख सकते हैं। फेब्रवरी nqt candidates का भी है और march nqt candidates का भी है। किस बेसिस पे वो शॉर्ट लिस्ट कर रहे हैं मैं आपको बता चुका हूं कि हमें अभी तक ये नहीं पता चल पाया है, क्योंकि स्कोर कम रहता है। जैसे मैंने आपको मेरी पहली पिछली वीडियोस में भी एग्जांपल दिया था कि मेरे फ्रेंड का स्कोर बहुत कम था, पर कैसे वो शॉर्ट लिस्टेड हो गए निंजा प्रोफाइल के लिए। तो ये टीसीएस टीम की तरफ से रहता है कि वो एक क्या क्राइटेरिया डिसाइड करते हैं कि अगर आपके सभी चीज़ों में बराबर या हम बोल सकते हैं कि अच्छे नंबर हैं तो हो सकता है आप इसमें जो है सिलेक्ट हो जाएं। क्या आपको मई nqt देना चाहिए? मैंने आपको बता दिया स्कोर से सेटिस्फाई नहीं है तो मई nqt के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सिक्स्थ पॉइंट है इंटरव्यू की टाइमिंग और स्लॉट्स की डिटेल। अब देखिए इंटरव्यू की टाइमिंग और स्लॉट्स की डिटेल, जब हमने ये वीडियो देखी थी, जब हमने ये वीडियो देखी थी तो इसमें क्या बताया था मैंने आपको कि अगर 17 मार्च से इंटरव्यू स्टार्ट हो रहे हैं तो एक दिन पहले, मतलब आज के दिन, जैसे आपका कल इंटरव्यू तो आज के दिन आपको सारी डिटेल्स आ जाएगी इंटरव्यू की, क्या आप ऑनलाइन इंटरव्यू है, ऑफलाइन है ही नहीं, ऑनलाइन इंटरव्यू है, तो यहाँ पे आपको 17 मार्च को, 16 मार्च को सारी डिटेल्स आ जाएगी, जैसे इंटरव्यू का टाइमिंग, स्लॉट डिटेल्स जो भी है आपको पूरा पता चल जाएगा। तो दोस्तों I hope कि आप सभी को ये जो पॉइंट्स है अच्छे से समझ आए होंगे। इसमें मैंने आपकी queries रिजॉल्व करी होगी। इंटरव्यू से रिलेटेड कोई भी डाउट है आप मुझसे comment section में पूछ सकते हैं। और अगर आपको किसी भी चीज़ से डाउट है, जैसे कि फैब nqt हो गया या मई nqt हो गया, फेब nqt की हायरिंग की बात करूं तो अभी बीसी और बीएससी candidates की हायरिंग चल रही है। अगर आगे कोई भी फर्दर अपडेट हायरिंग होगी तो आपको वीडियोस में पता चलता रहेगा। कुछ भी डाउट आ रहा है comment section में पूछ सकते हैं। अगर कल इंटरव्यू का मेल आ गया है तो बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से दीजिए इंटरव्यू। और अगर आपको लगता है कि आपको हमारे चैनल से हेल्प मिल रही है तो आप अपना एक्सपीरियंस नीचे comment section में शेयर कर सकते हैं। Thanks for watching the video.